तो दोस्तों, क्या आप भी अपना नाम मनरेगा के मिस्टोल में है या नहीं, ये देखना चाहते हैं? और दोस्तों, कई भाइयों को ये परेशानी होती है कि उनके पैसे उनके खाते में नहीं आते हैं, तो कैसे पता करें कि अपने पैसे हैं जो किस खाते में जा रहे हैं और दोस्तों कितने पैसे हमारे हैं जो मनरेगा के आ रहे हैं, ये कैसे जानें। और अगला हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है कि अपना जॉब कार्ड कैसे देखें। दोस्तों इन सभी बातों का जवाब मैं आज आपको इस वीडियो में दूंगा, तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में और इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको ये वीडियो पूरी तरह से समझ में आ सके। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। और अगर आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको जब भी मैं ऐसा कोई वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों आज का हमारा वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। मैं यहाँ पर मेरा ये क्रोम ब्राउज़र ओपन करता हूँ। इसे ओपन करने के बाद देखिए दोस्तों क्या होगा, ये मैं इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले ऊपर यहाँ पर जो एक निशान निशान दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पर ओके करना है। ये देखिए ये जो निशान है यहाँ पर ओके करने के बाद क्या होगा, ये देखिए यहाँ पर ओके करने के बाद आपको ये जो डेस्कटॉप साइट ये नाम दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको साइन लगा देना है। मैं इसे साइन लगा दिया है इसे, तो देखिए आपको ये साइन दिखाई दे रहा होगा। इसे साइन लगाने के बाद आपके जो डेस्कटॉप साइट है वो बदल जाएगी, कंप्यूटर की तरह आपका ये फ़ोन काम करेगा। मैं यहाँ पर सर्च बार में लिखता हूँ, देखिए आपको लिखना है एम नरेगा, एम नरेगा। मैंने एम नरेगा यहाँ पर लिख दिया है, आप सभी को दिखाई दे रहा है। आपको अब सर्च बटन पर ओके करना है, सर्च करना है और जो सबसे पहले ही आपकी जो वेबसाइट होगी आपको उसी पर ओके करना है। ये देखिए Mahatma Gandhi national rural rural employment, यहाँ पर आपको ओके करना है। मैं यहाँ पर ओके करता हूँ। इसे ओपन करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। आप इसे थोड़ा जूम कर लीजिए। इसे जूम करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये देखिए ग्राम पंचायत, आपको ये दिखाई दे रहा है ग्राम पंचायत। आपको यहाँ पर ओके करना है। यहाँ पर ओके करने के बाद क्या होगा, ये देखिए मैं यहाँ पर ओके करता हूँ। इसे ओके ओके करने के बाद यहाँ पर आपको देखिए तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला पंचायत। तो आपको यहाँ पर ग्राम पंचायत पर ओके करना है, आप गांव के हैं तो गांव यहाँ पर ओके करना है। फिर आपको क्या करना है, इसे और जूम करना है थोड़ा, और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है दो नंबर ऑप्शन जनरेट रिपोर्ट्स, यहाँ पर ओके कर देना है। और फिर आपको अपना राज्य चूज करना है, आप किस राज्य के हैं। दोस्तों मैं राजस्थान का हूँ तो मैं राजस्थान ओके कर देता हूँ यहाँ पर।
दोस्तों थोड़ा समय लग रहा है, नेट थोड़ा स्लो चल रहा है आज, थोड़ी प्रॉब्लम है इसकी। इसे ओके करने के बाद दोस्तों आपके पास ऐसा ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आपको अपनी जो डिटेल है वो यहाँ पर फिल कर देनी है। सबसे पहले आपका स्टेट आपने चूज़ कर लिया, फिर आपको किस ईयर की रिपोर्ट देखनी है, किस ईयर में आपको अपना नाम देखना है वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ पर 2020-21 में अपना नाम देखना चाहता हूँ कि मिस्ट्रोल में अपना नाम है या नहीं, वो सारी जानकारी आपको देखने के लिए यहाँ पर जो आपका ईयर है वहाँ पर आपको ईयर सेलेक्ट करना है। और आपको अब अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है। दोस्तों मेरी डिस्ट्रिक्ट है चूरू, तो मैं यहाँ पर चूरू सेलेक्ट कर लेता हूँ। और फिर आपको अपना ब्लॉक सेलेक्ट करना है। मेरा ब्लॉक है सरदार शहर, तो मैं यहाँ पर सरदार शहर सेलेक्ट कर देता हूँ। और फिर आपको सिलेक्ट करनी है पंचायत समिति, तो पंचायत समिति पर आपको ओके करना है, पंचायत समिति को सिलेक्ट करना है। मेरी पंचायत समिति है जो बुकनसर छोटा है, मैं यहाँ पर सर्च कर रहा हूँ। हाँ, ये रहा दोस्तों आपका बुकनसर छोटा, यहाँ पर आप ओके कर सकते हैं। मैंने सारी डिटेल है जो यहाँ पर फिल कर दी है, आपको अब प्रोसीड पर ओके करना है। प्रोसीड हो रहा है, ये देखिए दोस्तों अपना आ गया। अब आपको क्या करना है, जो पहला ही आपको ये बॉक्स दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपका जो पाँच नंबर का ऑप्शन है वो कौन सा है, जॉब कार्ड एम्प्लॉयमेंट रजिस्टर, आपको यहीं पर ओके करना है। देखिए दोस्तों पाँच नंबर का ऑप्शन है, मैं यहाँ पर ओके करता हूँ। यहाँ पर ओके करने के बाद देखिए क्या होता है। अब आपके पास अपने ग्राम पंचायत के जितने भी जॉब कार्ड है, आपके जॉब कार्ड आपको सभी शो हो रहे हैं। आपको अब अपना जॉब कार्ड सर्च करना है कि आपका कौन सा जॉब कार्ड है। तो मैं यहाँ पर मेरा ही जॉब कार्ड सर्च करता हूँ, मैं किसी और का क्यों करूँ। देखिए कोई ऐतराज़ जताए कि हमारा जॉब कार्ड आपने क्यों निकाला है, तो मैं अपना ही जॉब कार्ड सर्च करता हूँ। मेरा नाम देखिए यहाँ पर है, ये मेरे पिताजी का नाम है, ये देखिए शीशपाल, आपको यहाँ पर ये नाम दिखाई दे रहा है। मैं यहाँ पर ओके करता हूँ, ये ओके कर दिया मैंने यहाँ पर। अब क्या होता है ये देखिए, ये आ गया हमारा जॉब कार्ड। देखिए दोस्तों ये पूरा जॉब कार्ड है, आपको इसके अंदर पूरी जॉब कार्ड की डिटेल मिल जाएगी। जो शीशपाल है इनके पिताजी का नाम भैराराम है, ये आपको सारी डिटेल मिल जाती है। अग और नीचे है जो आपको ये लिस्ट मिलती है, इसमें आपको अपना पता चलेगा कि हमारा नाम है जो इस महीने का, इस जो हफ्ता है, इस मिस्ट्रोल में अपना नाम है या नहीं। तो यहाँ पर आपको नीचे ही नीचे आपको पता चलेगा कि ये जो 2020 में तीन बार ही अपना नाम स्टॉल में आया है और लास्ट जो नाम है वो ग्यारह छः दो हज़ार बीस को है। दोस्तों ये अपना नाम है और यहाँ पर नीचे आप क्या देख सकते हैं, आपको नाम का अपना पता चल गया कि आपका नाम है या नहीं। आपकी जो लेटेस्ट डेट होगी आपको वहाँ पर पता चल जाएगा। फिर आपको पता चलेगा कि आपका काम कहाँ पर हुआ है, आप कहाँ पर कार्य करना है। तो देखिए दोस्तों ये एक हमारा कार्य है जो यहाँ पर होगा।
यहाँ पर जो कच्चा जोड़ खुदाई, जो लास्ट का जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, कच्चा जोड़ खुदाई कार्य सिमली जोड़ से मिट्टी निकालने का, ये आपका यहाँ पर हो गया। अब आपको पता करना है कि कितने पैसे आएंगे, तो वो पैसे वाला भी आपको नीचे चलना है। देखिए मैं नीचे चलता हूँ और चलता हूँ, यहाँ पर आपका जो लास्ट ऑप्शन है वहाँ पर आपको दिखाई देगा। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर पैसे है जो बारह सौ साठ रुपये आएंगे, जो ये लास्ट का जो है देखिए तीसरे महीने के है बारह सौ साठ रुपये आ चुके हैं, आपको यहाँ पर पता चलेगा। और पिछले महीने के देखिए आठ सौ चालीस रुपये, ऐसे करके आपको यहाँ पर पैसे दिखाई देंगे। तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि कैसे आप अपना जॉब कार्ड देखें, कैसे अपना मिस्ड रोल में अपना नाम चेक करें और कैसे कहां पर कार्य होता है, कितने पैसे आए हैं। तो इन सभी बातों का जवाब आप सभी को मिल गया होगा दोस्तों। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, सभी को ये जानकारी शेयर करिए ताकि वो भी जान सके, और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको मैं जब भी कोई नया वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।